ये माइटोकॉन्ड्रिया के जो डायग्राम्स आप बुक में देखोगे, उनके बारे में है और मेन मेन डिटेल्स इसमें दिखाई गई है। वही कि माइटोकॉन्ड्रिया का जो साइटोप्लाज्म है बीच में, वो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स कहते हैं। जो इनर मेम्ब्रेन के उभारों से जो संरचना बन रही है, उसे क्रिस्टी कहते हैं। ये चर्चा हमने पहले वाले वीडियो में की है। ये उसी डायग्राम को बड़ा करके दिखाया गया है, अति सूक्ष्म संरचना के रूप में, अल्ट्रास्ट्रक्चर के रूप में दिखाया गया है। ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ये इनर मेम्ब्रेन है और इनर मेम्ब्रेन अंतर्वलित हो रही है और अंतर्वलित होकर किसका निर्माण कर रही है, ये वलन जो बने हैं यही वलन क्रिस्टी कहलाते हैं। हम देखेंगे कि आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में ये जो स्पेस है, ये स्पेस क्या कहलाता है, ये स्पेस पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस कहलाता है। ये स्पेस कंटिन्यू है, देखो कहाँ, क्रिस्टी के बीच में भी, तो इसे इंटरस्टिशियल स्पेस एक अलग नाम दे देते हैं। और ये जो इनर मेम्ब्रेन है इसके अंदर हम देखेंगे कि अनेक इंट्रिंसिक प्रोटीन्स एम्बेडेड हैं और जो पार्टिकल्स हैं आप देख रहे हैं एफ वन पार्टिकल भी इसमें दिखाई दे रहे हैं और ये रेस्पिरेटरी जो चैन बनाने वाले जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के साइटोक्रोम्स हैं वो भी इसमें दिखाई दे रहे हैं। ये यहाँ पे जो ऑक्सीसोम है उसकी संरचना को डिटेल करके दिखाया गया है कि इसमें बेस वाला पार्ट और स्टॉक वाला पार्ट, बेस वाला जो पार्ट है वो कहाँ दशा होगा, वह दशा होता है मेम्ब्रेन के अंदर, और जो स्टॉक और हेड वाला पार्ट, ये वाला पार्ट है, ये मेम्ब्रेन से बाहर निकला रहता है। ये एटीपी निर्माण के दौरान ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं ऑक्सीसोम्स। माइटोकॉन्ड्रिया में कौन कौन से एंजाइम मिलते हैं देखेंगे हम कि इसमें अनेक प्रकार के एंजाइम हैं, जैसे monoamine oxidase, NADH, cytochrome C reductase, fatty acid coenzyme A ligase, adenylase, adenylate kinase और न्यूक्लियोसाइड डाइफॉस्फोकाइनेज, रेस्पिरेटरी चेन के एंजाइम और को एंजाइम जैसे NADH, succinate dehydrogenase C, cytochrome C, cytochromes जो अदर्स हैं वो भी मिलेंगे, फ्लेवोप्रोटीन्स, को एंजाइम्स, ये सभी इसमें एंजाइम्स पाए जा रहे हैं। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि जो एटीपी सिंथेज ऑक्सीडेज एंजाइम है वो भी एटीपी सिंथेज ऑक्सीडेज जिसे ऑक्सीसोम कहा गया है, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजिनेज, फ्यूमरेज, एकोनिटेज, ये इस प्रकार के ये जो एंजाइम है, आप जब क्रेब्स साइकिल पढ़ोगे उसमें इन बहुत से एंजाइम्स का जो डिस्कशन आपको देखने को मिलेगा। माइटोकॉन्ड्रिया के जो फंक्शन है उसमें खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण करना, योक निर्माण और जो शुक्राणु जो होता है उसमें माइटोकॉन्ड्रियल सर्पिल का निर्माण करना। आपने यदि शुक्राणु की स्ट्रक्चर देखी होगी तो इसमें इस प्रकार की संरचना होती है। इस वाले भाग में माइटोकॉन्ड्रिया घिरे रहते हैं और उसके द्वारा जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसी से ही ये जो टेल वाला रीजन होता है वो मूवमेंट करता है और जो स्पर्म होता है वो आगे की तरफ गति करता है। तो ये भी शुक्राणु में माइटोकॉन्ड्रियल सर्पिल का निर्माण, तो माइटोकॉन्ड्रियल जो स्पाइरल बनता है उसका निर्माण हो रहा है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया है महत्वपूर्ण। जो फैट का जो मेटाबॉलिज्म होता है वो भी माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित है और अनेक जो सीक्रेशन होते हैं उनमें भी माइटोकॉन्ड्रिया महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमने इस पे भी चर्चा कर ली थी कि माइटोकॉन्ड्रिया का जनन कैसे होता है। जीवात जीवोत्पत्ति है, बायोजेनेसिस होती है, मतलब जो पहले के माइटोकॉन्ड्रिया है उसके विभाजन या उन मुकुलन के द्वारा नए माइटोकॉन्ड्रिया का निर्माण होता है। यही आज के दिन मान्य सिद्धांत है। Thank you.